आज है तेंस जन्वरी दो हजार इक्यस मुरली कासार मीटे बच्चे कदम कदम पर श्रीमत पर चलते रहो यह ब्रह्मा की मत है या शिव बाबा की इसमें मुझो नहीं प्रश्ण अच्छी ब्रेन वाले बच्चे कौन सी गुहिये बात सहज ही समझ सकते हैं उत्तर ब्रह्मा बाबा समझा रही है या शिव बाबा यह बात अच्छी ब्रेन वाले सहज ही समझ लेंगे कई तो इसमें ही मूझ जाते हैं बाबा कहते बच्चे बाब दादा दोनों इकठे हैं तुम मूझो नहीं श्रीमत समझ कर चलते रहो ब्रह्मा की मत का रिस्पॉंसिपल भी शिव बाबा है धार्ना के लिए मुख्यसार पहला सेंसिबल बन सच्ची सेवा में लग जाना है जवाबदार एक बाप है इसलिए श्रीमत में संशे नहीं उठाना है निश्चे में अडोल रहना है दूसरा विचार सागर मन्थन कर बाप की हर समझानी पर अटेंशन देना है स्वयम ज्यान को धारिन कर दूसरों को सुनाना है वर्दान अपने प्रत्यक्ष प्रमान द्वारा बाप को प्रत्यक्ष करने वाले श्रेष्ट तकदीरवान भव कोई भी बात को स्पष्ट करने के लिए अनेक प्रकार के प्रमान दिये जाते हैं लेकिन सबसे श्रेष्ट प्रमान प्रत्यक्ष प्रमान है प्रत्यक्ष प्रमान अर्थार्थ जो हो, जिसके हो, उसकी स्मृती में रहना, जो बच्चे अपने यथार्थ वा अनादी स्वरूप में स्थित रहते हैं, वही बाप को प्रत्यक्ष करने के निमित हैं, उनके भाग्य को देखकर, भाग्य बनाने वाले की याद स्वतह आती है स्लोगन, अपने रहम की द्रिष्टी से हर आत्मा को परिवर्तन करने वाले ही पुन्य आत्मा है, ओम शान्ती